Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से half gloves बनाना बताऊंगी। देखिए ग्लव्स बनाने के लिए हमें सिंपल इस तरीके का एक पार्ट बना के रेडी करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे जेंट्स के लिए बना रही हूँ। तो मैंने इसमें यहाँ पे फिफ्टी फंदे लिए हैं, ठीक है। फिफ्टी फंदे लेने के बाद देखिए इसे उल्टा उल्टा बुन के रेडी किया है। देखिए रॉन्ग साइड से भी उल्टा है और राइट साइड से भी उल्टा है। तो देखिए उल्टा बुनते हुए मैंने यहाँ से यहाँ तक ये जो आपको धारियाँ दिख रही हैं, ये थर्टी धारियाँ हैं, ठीक है। तीस धारियाँ हैं। तीस धारियों का मतलब है कि ये हम मैंने सा, साठ लाइन्स बुने हैं, ठीक है। देखिए तीस लाइन इधर है, तीस लाइन इधर है, तो ये साठ लाइन्स बुन के रेडी किया है। ये देखिए अगर आप लेडीज़ के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ पे फोर्टी फंदे ले लीजिए नीचे, और यहाँ से आपको धारियाँ पच्चीस धारियाँ बनानी है, ठीक है। तो आपका लेडीज़ के लिए बन के रेडी हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमें क्या करना है, इस तरीके का हमने पार्ट रेडी किया। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो सिलाई करने के लिए देखिए ये हमारा बैक साइड है, तो इस तरीके से हम इसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें इसे डबल फोल्ड करना है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स इसकी सिलाई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स अब हम इसे इंची टेप से मेज़र करेंगे। तो ये देखिए हमें क्या करना है, यहाँ से देखिए एक साइड से हमें यहाँ पे ये देखिए तीन इंच पे निशान लगाना है। देखिए तीन इंच है तो तीन इंच हमारा यहाँ पे है, और उसके बाद हम यहाँ पे जहाँ पे तीन इंच आ रहा है वहाँ पे हम इस इस पे निशान लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा तीन इंच आ रहा है। तो देखिए हम इस तरीके से जो भी आपके पास मार्कर या ऐसी सेफ्टी पिन हो तो आप लगा लीजिए। ये देखिए इस तरीके से। अब हमें क्या करना है, देखिए हम हमारे यहाँ पे धागा है। देखिए फ्रेंड्स अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो यहाँ से देखिए बिल्कुल साइड से हमें इसे इस तरीके से अटैच करना है। ये देखिए इस तरीके से, और ये धागे जितने भी आपको दिख रहे हैं ये भी आप इस तरीके से दबाते हुए जाइएगा। ये देखिए साइड में हम इसे थोड़ा सा पक्का कर लेंगे ताकि ये खुले ना। तो ये देखिए एक दो नोट आप साइड में लगा लीजिए। उसके बाद देखिए इसे हम सिल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स अब हम मिलाते हुए इसे इस तरीके से सिल लेंगे। देखिए जैसे आपको सिलना पसंद है आप उस तरीके से सिल सकते हैं। देखिए ऐसे सिलेंगे तो बहुत इजीली भी सिला जाएगा। ये देखिए इस तरीके से दोनों पार्ट को बराबर मिलाते हुए हम जहाँ पे हमने निशान लगाया है वहाँ तक हमें इसे सिलना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा निशान है तो हम यहाँ से सुई निकालेंगे इस तरीके से। ये देखिए, और इस तरीके से खींच लेंगे और ये देखिए पिन को हम यहाँ से निकालेंगे, ठीक है। ये हो गया। अब हम यहाँ पे नोट लगा लेंगे और देखिए दो नोट आपको यहाँ पे भी लगानी है ताकि ये खुले ना। ये देखिए फ्रेंड्स एक नोट ये लग गई, एक और लगा लेंगे।
ये देखिए दो नोट लगा ली। अब ये एक्स्ट्रा धागा है, इसे हम क्या करेंगे, इस तरीके से, ये देखिए इसी के अंदर हम इस तरीके से ले जाएंगे ताकि ये बाहर ना दिखे। और ये देखिए हल्का सा हम इसे इस तरीके से खींचेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे कट लगा लेंगे। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमारा एक साइड ये सिल के रेडी हो गया है। ये देखिए अब हमें क्या करना है, दूसरे साइड हमें सिलना है। तो देखिए इस तरीके से हम इसे रखेंगे, फिर से हमें इस, इसका मेज़र करना है। तो देखिए हम यहाँ से नापेंगे इसे। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ से लेके यहाँ तक, देखिए पहले हमने तीन इंच पे लगाया था, अब हम साढ़े तीन इंच पे लगाएंगे। ये देखिए साढ़े तीन इंच है और यहाँ पे हमारा साढ़े तीन इंच आ रहा है, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से नाप लीजिए आप। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, फिर से ये सेफ्टी पिन यहाँ पे लगा लेंगे, ठीक साढ़े तीन इंच पे इस तरीके से। ये देखिए यहाँ लग गई। अब हम यहाँ से भी सिलाई करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, साइड में बिल्कुल हमें एक दो नोट लगा लेनी है ताकि ये खुले ना। और ये धागे भी आप इस तरीके से अंदर को ले लीजिएगा जो एक्स्ट्रा दिख रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स मैंने दो नोट लगा लिए हैं। अब ये धागा हम यहाँ पे थोड़ा सा अटैच कर लेंगे ऐसे। और देखिए फ्रेंड्स अब हम इस तरीके से सिलाई कर लेंगे। ये देखिए जहाँ पे हमने निशान लगाया है वहाँ तक हमें इस तरीके से सिल लेना है इसे। ये देखिए बहुत ही इजी है। देखिए फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक हमने निशान लगाया था, तो देखिए यहाँ तक हम इसे सिल लेंगे। ये देखिए इसे भी हम निकाल लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमने सिल लिया और इसे खींच लीजिए जितना भी ये खींच रहा है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे नोट लगा लेंगे और दो नोट आपको ज़रूर लगानी है यहाँ पे ताकि ये खुले ना आगे से, क्योंकि हम बार बार जब ग्लव्स पहनेंगे तो फिर ये यहाँ से थोड़ा सा पक्का होना चाहिए। ये देखिए एक नोट लगा ली, एक और लगा लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स दो नोट लगा ली। अब जो एक्स्ट्रा धागा है जैसे हमने पहली साइड किया था वैसे ही कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए अंदर ले लेंगे इसे, ये देखिए, और जो एक्स्ट्रा धागा है उसे कट कर लेंगे ऐसे। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स हमारा ग्लव्स सिल के रेडी हो गया है। और देखिए आपको दिख रहा होगा ये वाला बड़ा वाला पार्ट है, तो ये हमारा क्या होगा इस साइड आएगा, और ये जो हमारा तीन इंच वाला पार्ट है वो हमारा उंगलियों के साइड आएगा। तो देखिए मैं इसे सीधा करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने इसे सीधा कर लिया है। ये देखिए अब देखिए हमें इसे कैसे पहनना है।
ये देखिए इस तरीके से हम डालेंगे और यहाँ से हम अंगूठा निकालेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए बहुत सुंदर हमारा ये half gloves बन के रेडी हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, ये बड़ा साइज़ का है, जेंट्स के लिए है, तो मुझे थोड़ा सा ये लूज़ हो रहा है, ये देखिए, ठीक है। तो लेडीज़ के लिए मैंने आपको बताया है कि फोर्टी फंदे डालने हैं और यहाँ से आपको जो इसकी लेंथ बनानी है वो पच्चीस आपको धारियाँ यानी कि पचास लाइन्स बनानी है, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके का बन के रेडी हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही मैंने दूसरा भी बना के रेडी किया है। तो देखिए मैं आपको दूसरा भी पहन के दिखाती हूँ। ये देखिए सेम बना के रेडी किया है। इसमें ऐसा नहीं है कि आपको एक लेफ्ट का अलग राइट का अलग बनाना है, आपको दोनों सेम बनाने हैं। ये देखिए ये ऊपर वाला पार्ट है, तो इस तरीके से हम पहनेंगे। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स बहुत ही सुंदर हमारी ये ये देखिए ग्लव्स बन के रेडी हुए हैं। तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। विंटर सीजन है तो ये half gloves काफ़ी कंफर्टेबल होते हैं काम करने के लिए भी, तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये half gloves बनाने का तरीका पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you.